सो हेलो गाइज आजाको आमरो टापिक चाहें इंजिनेरिंग फिजिक्स को इलेक्ट्रो मैगनेटिजम को साइकलो ट्रोन वनने टापिक फुल डीटेल एक्स्प्लेनेशन वीडियो राश्टर समा एर देन वाला अब चाहिमा सुरू गरे साइकलो ट्रोन साइकलो ट्रोन वननेको की उसा वन्दा सुरू मात्यो जानना परो साइकलो ट्रोन वननेको इस्तो डिवाइस हो जस्ते के काम गरचा वन्दा खेरी इसले चार्ज पार्टिकल अरुलाई एक्सलेरेट करने काम गरचा जुस्ते के कुला यो जुन्छा रे चार्ज पार्टिकल अरुले एक्सलरेट करना यो जुन्छा रा यसलाई चाहें आमे की बनी बनना सकेंचा बन्दा खेरी यसलाई आमले चार्ज पार्टिकल एक्सलरेटर बनी बनना सकेंचा यो एस तो डिवाइस हो जुन की higher energy particle अरूलाई मतलो higher खुस्त खाल को particle हो गन्दा गेरी जुसको energy चाहें अल्ली higher होंचा तिनी particle अरूलाई चाहें determine गरनालाई कुन for the nuclear reaction experiment अरूको लाई चाहें पत्त लगोनालाई यो हमले cyclotron वनने device को यूज गरचां केको लाई this device is this device can be used to produce highly energetic particle that is used in nuclear reaction experiment तो यू चाहें इंट्रोड़क्शन पाड़ भायो हमरो cyclotron को अब चाहें cyclotron को फर्दर कसरी इसले काम गरचा इसको working भू जमाई था cyclotron वने को कस्तोखाल को device होंचा इस्तो दुइठा D shape बहो को device जस्तो होंचा यहाँ D shape D जस्ते छानी दुइठा यहँड़ा opposite D यहँड़ा सिधा D ओत्यो दुइठा D मतलब D जस्तो device को बीच मा हमले यहँड़ा source राग्छां source केको यहँड़ा कुने आयोन को आयोन अथवा पार्टिकल त्याहां से कस्तोखाल को पार्टिकल होना पड़चा त्याहां हम्रों electron चाहिए होना वायना है electron वाने को एकदम light weight पार्टिकल हो अलिगाती heavy weight पार्टिकल जस्ते proton अथवा alpha अल्फा पार्टिकल आरू आम ले यहां से इलेक्ट्रों चाहिए राखना मिल दायना आम ले कीके राखचाम proton अथवा alpha पार्टिकल राखचाम alpha particle इन्हे अरू चाहिए अलिगाती electron वन्दा heavy होनचन त्याहार यह चाहिए राखना मिल्यों इलेक्ट्रोन चाहे राखना मिले ना अब चाहिए आमी सोर्च ना यवड़ा मानम की प्रोट्रोन राखे माई ना अख्यी वहनचा बंदाखेरी साइकलोट्रोन की गड़चा कॉंसिस्ट गड़चा दुईटा D-shaped hollow semi-circular metallic chambers जसले आमले D1 रा D2 राखे नाम दिनचा हम त्यसले आमले क्यों वहनचा हम? Ds वहनचा हम दुईटा D अरुले मिला रा Ds वहनचा हम त्यस्वची यवड़ा source चाह जसले आमले S वहनचा दिनोट गारे हम हर्दर त्यसले जो नामरो source चाहने source को त्यो पार्टिकल लाई चाहे आमे हर्दर मूब गाराऊनले चाहे बीच मा कुणे पनी restriction नावस कुणे पनी medium मतलब medium को presence नावस वहने राखुम गराऊचाम रत्यस्वची की गारिंचा बंदागेरी चैम्बर हरुको बीच मां चाहे मतलब चैम्बर हरुको दूइटे मतलब चैम्बर हरुको side-side मां electromagnets अरुको दूइटा poles राख्चाम North pole and South pole वहने रा दूइटा electric field generate गरना लाई चाही आमी electromagnets राख्चाम वहने त्यसपसी चाहे आमी magnetic field जुन वान चाहने त्यों दुईटा को बीच में magnetic field चाहि परपेंडिकुलर रियक्ट गड़ चाहिए को सरी परपेंडिकुलर रियक्ट गड़ चाहिए यह यह जुन आमरो यो source चाहिए source मनें चाहिए आमें right hand thumb roll लगवा जाहिए ठाक्का यो magnetic field downward जाहिए direction of magnetic field की हुँँचा downward हुँचा यह यह दुईटे perpendicularly act गड़ निवो perpendicularly वानेको perpendicularly downward अत्वा आमले एता तीरा राखे आवाए यो perpendicularly upward जानते हुँचाहिए आमरो direction एता जी रगवा हा ठाक्का यह तो यह आमरो डॉट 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 देख्खे चाह वलाग यह दिरेक्शन वानेको इस तरी हुँँचा clockwise direction वाने clockwise direction वाने clockwise direction वाने clockwise direction वाखे चाहिए right hand thumb rule डॉट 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 magnetic field को direction हुँचा So magnetic field चाहिए perpendicularly act गड़ दुईटे D को बीच मा अने तेश्वची अब आमे चाहिए सपोसगरम के सपोसगरम मन्दाखे रिवड़ा positive ion चाहिए पोजिटीव आयन चाहिए ना positive ion वानेको तेई हम्रो alpha particle अध्वा proton प्रोटोन और alpha particle हम्रो हमले एजिम गर चाहिए किना वनि या electron चाहिए योजगरना सकेनना किना सकेनना किना वान्दाखेरी तेव इलेक्ट्रोन वानेको lighter weight होन्छा येन comparison to proton और alpha particle तेवरा हमले अल्दी गाती happier weight वहको पार्टिकल लिना सकेन्छा तेवरा अल्फा पार्टिकल और proton होन्छा अनि थियो चाहिए किवरेंछा आवा source वाट्रा लीव गरेंछा अनि त्यस्पशित थियो at a time तेई same zone time मा आमले लीव गरेंगानी तेवला D2 चाहिए किवरा D2 को मतलब पोटेंशियल चाहिए maximum negative होना जानचा किना मने positive ले negative लाई मतलब attract गरनी वाँ अनि त्यो positive पार्टिकल चाहिए negative तीरा स्विय जाने वाँ अनि ठाकके याह यह अरुआ है मेले तपारले यो देखाऊँछा अब जस्ते यहां आमरो positive particle चाहिए positive particle चाहिए positive particle सीधे negative त कि गरचा त्यो direction चाहिए right-hand thumb rule भाट ठाके circular direction मा act गराऊचा अनि circular direction मा act गराऊचा अनि इसतरी circularly magnetic field ले गरदा किरी यहां अनि यहां अनि पाची फिरी एता दाचा अनि तेई same time मा फेरी यह हमरो positive particle मतलब यहां पोजिटिव बाई देंचा रा यहां नेगेटिव बाई दे इनसाइड जुन D होंचा नि D को इनसाइड वा चाहिए अमरो electric field 0 होंचा जसते शुरू मा फाटिकल ले हमले एक्सलेट तक गराएं तेस बचे यहां चाहिए इसको भित्रा electric field 0 होंचा तरा magnetic field चाहिए act गरचा अनि magnetic field ले चाहिए circularly एसलाई गोमा होचा गोमा यहां फेरी जबा यो ठाक के यो टाइम मा यो positive रा यो negative भाई दिन्छा अनि negative भाई रा फेरी यो attract होंचा अनि अली गत्ती धेरे स्पीड बढ़ने हो फेरी इसते सेम प्रोसेस एता जबा भित्रा पुपचा फेरी यहां electric field 0 होंचा इलेक्ट्रिक field 0 होंचा यहां फेरी की गरचा यहां अमरो magnetic field ले गरदा खेरी यो circular ले इसते फेरी इसको radius increase होदे जान्छा अनि increase होदे गवाई इसी फेरी यहां पाइरा फेरी यो की बन दिन्छा यो आमरो फेरी positive होंचा रा यो negative भाई दिन्छा अनि तेस पसी positive proton लाई फेरी negative ले अट्राक गरनेगो और जानी speed बढ़ाय रा अनि इसते इसते गरदा गरदे यो चाइं एक सेन पाशी की होदे होंचा धेरी बड़े बड़े जाएदा खेरी यो प्रोसेस एक तेस पसी immerz होना जानिछा त्यो आमरो पार्टिकल जानी alpha पार्टिकल अथा प्रोटुन तो चाहि इमर्ज होना झाना रा ही आ इमर्ज वाय टाइम लगायो इसले सब ये कुरे आरू तेही हीट गरे पचे इन्हें डिटर्माइन गरिंछा अनि अब येसको चाहिए आमे फर्दर mathematical calculation गरना लाई अगाडी बड़ाम सो यो चाहिए क्योंचा circular path मा increasing radius इंसाइड दर डी वाटा जुनचा तो finally charge particle की गरचा इमर्ज गर चाहिए ना इमर्ज गरे पचे क्योंचा maximum radius मा इसले immerge गर चा विट maximum velocity अनि तो येसपची गिया आर्चा maximum velocity ले गरदा करी यो गरे टार्गेट मा इस्ट्राइक गरदा करी आमे इसले जही mathematical ली हावाई हर घर दा करी आम ले शुरू माँ लेट गरम कि यह लेड़ करम बंदय ही जो चार्यज पर्टिकल सा तो चार्ज पर्टिकल को जोन मतलब force of magnetic field ते Mississippi ट्योँ कीसिता corresponds हुआ हूँछा हूँछा की जोन सेंट्रीपिटल फोर्टिकल करी हा हूँछा हूचा त्यों की सिता एक्वेल हुना जानचा आमरो centripetal force अंगा एक्वेल हुना जानचा त्यों centripetal force अंगा एक्वेल वासी आमरो force magnetic force को formula की हो BQVO अनि तेस्टे फिर centripetal force को Mb square by R हो अनि तेसले आमले further calculation गरे आमले radius निकालजा त्यों maximum radius हुना जानचा यहती R max linear आमी generalized formula R equal to mby bq हो अनि त्यों जाएं क्यों radius of circular path हो जोना आमरो particle ले path follow अनि त्यस्वाटा जाएं आमी की वारों मन्दा कीरी time period निकाला आम, time period को formula क्यों? t equal to 2pi by omega हो हामले थाचा और ओमेगा को value फेरी क्यों होंचा आमरो b equal to r omega होंचा अनि त्यस्वाटा चाहिं आमी omega को value b by r वनने राले लिएंचाम अनि त्यस्वाची 2pi by r by omega होंचा अनि आमले r को value थाचा r को value की हो? mby by b q हो अनि त्यस्वाची चाहिं आमी put गरे रा t equal to 2pi m by b q निकाल साम याँ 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 योड़नो ये t equal to 2pi m by b q होंचा त्यों बने को की हो आमरो time period of revolution of the particle हो अनि त्यस्वाची चाहिं आमरो next आमी further क्यों गर साम बंदा खरी time period निकाले पसे आमरो omega को value को था 1 by t होंचा 1 by t होंचा ठ्याक के चले opposite गरे पची 1 by 2 by b q by m होंचा अनि त्यस्वाची फेरी आमी क्यों बन्चाम frequency of cyclotron पनी बन्चाम अब चाहिं आमरो q होंचा बंदा खरी frequency of particle के संगा equal होंचा frequency of oscillating electric field चाहिं आमले omega ले denote गर्चाम omega बने को क्यों आमरो angular frequency हो है ना omega बने को आमले बने को क्यों बन्दा खरी angular frequency सो omega equal to हम लाई की थाचा 2 by f होंचा अई ना ओमेगा equal to 2 by f होंचा आपकी अरम बन्दा करी f को value हम लाई था चा F को वैलू किये थाचा बन दाखरी 1 by 2 pi bq by m उन्छा सो omega equal to 2 pi अनि 1 by 2 pi bq by m F को वैलू पूर गर दाखरी 2 pi 2 pi कैंसल उन्छा रो omega equal to bq by m आऊना जान्छा रो अब चाहें आमी की घरां फर्दत इसको काइनेटिक एनर्जी बने निकालना मैं काइनेटिक एनर्जी चाहें शुरू मैं maximum काइनेटिक एनर्जी निकालना पारो निकिना वने तो maximum velocity ले बाइराल इमर्ज भाँछा अनि तेस्वची गारे टार्गेट माहीं स्ट्राइक गारेचा सो इसको maximum kinetic energy gained by that particle while emerging from that d's to the target मतलब आमरो d जुन थे हो नी इस्तो circulating d वाटा जब माक्सिमाम एनर्जी मा इसले इमर्ज गर्यों नी तेती बेलाको इसको कती होन्छा velocity अथ्वा kinetic energy कती थियो तो निकालना लाई चाहें आमी अब की अर्शंबंदा केरी half mba square लगाऊचा वानी b square वहनेको आमले velocity को value थाचा, velocity कती थियो आमरो b equal to आमी की थाचा की b equal to r omega होन्छा अनि आमले r को value नी थाचा, omega को value नी थाचा अनि तेसले चाहें आमी यहाले आरा पूट पनी करना सकेंचा दस तेर नो है half mba square वाट b square वहनेको r square omega square होन्छा जुनकी आमरो max r max पनी होन्छा अनि omega max पनी होन्छा, maximum angular frequency अनि maximum radius तेसले half m r square अनि आमले omega को value थाचा, omega equal to k थियो, b q by m थियो आनि omega square गर्दाखरी b square q square by m square होन्छा अनि तेसले b q by m square गर्दाखरी kinetic energy की आऊचा, half b square q square r square by m होन्छा अब आमले r max को पनी value लेर पुट गर्ना सकेंछा, further, further calculation को लाइक की गर्नी वन्दागरी, आमले kinetic energy equal to b square q square r max by m होन्छा अनि त्या चाहिं आमी अब आर मैक्स को value राखामाई, r max को value की होन्छा, आमरो, r max को value न राखदानी होन्छा, अत्वा आमरो सुरू में आथे हो, नी r equal to kी आथे हो, यहाँ तो r equal to m by b q आथे हो, तेस्वाटर फिरी आमरो b आउजार, cancel out होन्छा, ते वर आत्यो चाहिं न गरदानी होन्छा, अनि डाइरेक्ट चाहिं अब आमी की गरशां, डाइरेक्ट आमरो के लिएनी kinetic energy equal to half mb square होन्छा, अनि तेस्वाटा half b square q square, अनि b square q square, r square by m लिएनी, अनि तेस्वाइब खेरी आमी फर्दर मिला आयरा राखता खेरी की होन्छा, कानेटिक अनर्जी इकल सब्वे 1 by 2 pi f by q fm by q को, वोल स्क्वाइरों सा यो 2 pi fm by q कावाटा आयो, हमरो उसको ब्यालू हो, की को ब्यालू वान्दा करी, या बी को ब्यालू हो, b equal to आमी एस थे हो नि ता, की थे हो वान्दा करी, f equal to 1 by 2 pi, अनि b q by m थे हो नि, वो तेसलें आमी फर्दर orientation मात्रे मिल अनि b को ब्यालू निकालना लाए, 2 pi fm by q गर देको, अनि b को ब्यालू आओ, अनि तेसलें जाएं आमी इसक्वाइरीं गर्दा करी, इन्टू q square r square by m था, आमरो पहले देखी थे हो फॉर्मूला मा, यही थे हो q square r square by m, अनि तेसलें फेरी फर्दर काइनेटिक एनर्जी, म अनि काइनेटिक एनर्जी चाहें, अब मैक्सिमाम आमरो की आयो, 2 pi square f square m r square को max, r मतलब maximum radius को whole square, अनि फर्दर अबा आमी चाहें, इसको लिमिटेशन्स बनी जामाई, लिमिटेशन्स मा कीछा बंदा केरी, साइकलो ट्रोन को लिमिटेशन्स शुरू मा, हामरो जोन साइकलो सिम्पली इस तो फर्दर धेरेल एकना परते न, ज़स्ते आमरो वटा रिलेशन्स हानी, relativistic, m equal to m not 1 minus b square by c square होन्छा, आमरो energy, mass energy equation वटा निखालेको formula हो, और त्या साइक की होन्छा होन्दा खिरी, ज़स्ते m बनेको आमरो relativistic mass हो, और m not बनेको mass at rest मा, rest मा जबा होन्छा, त velocity, तेती बेला चाहिए आमरो velocity पानी, ज़वा आमरो velocity इंक्रीज होन्छाने, तेती बेला तिसको relativistic mass पानी increase होनी रही शारे, क्यों होन्दा खिरी, या एरनता, this shows that the energy of emerging particles can be accelerated cycle or are limited by relativistic increase in mass with the velocity, मतलो इनेर चाहे limited होन्छान के, साटेन, मोईले खास की वन्ना खोजे बन्दा ख तेती आमी इसको velocity इंक्रीज गर चाहिए, आमले इसको velocity इंक्रीज गर चाहिए, इसको frequencies होन्छा, ते वो decrease होना जान्छा के, frequency amplitude होन्छा ने, इसको frequency होने को खस्तो, अब तो पेले normally general life मा नहीं सोचुना, कि कुने इस तरी मतलब उस webs मा गई राचा बने, कुने particle, इसको velocity आम एक्तम फास्ट गर दें, एक्तम फास्ट वहने को कि एक्तम इसको इसको गर दे जान्छा, और इसको amplitude चाहिए, गर दे जान्छा, इना, amplitude में यदी light को speed मा जाने होने सीधा गई देंछा, एक्तम straight गई देंछा, जुनकि हम ले एतिके पनी light मा पनी ता यवडा वेब नेचर अनि तो light particle, मतलब light light हम ले एर ना सकते नाम की कस्तो वेब नेचर शोगर चा, इनफेक्ट हम ले जे कुर आमा पनी वेब नेचर पाऊ चाहिए, आमरो duality principle ले ने तेही वान चा की particle रा वेब नेचर सबब ले शोगर चान, में भी तेहा something कुने वेब बन ना सक्छा चाहिए आमी cricket ball फाल दाखेरी पानी तेहा certain webs होन चा, तियो web को formula चाहिए आमी इस्तरी lambda equal to h by p वाटा निकाल चाहिए, h वाने को आमरो क्यों चा, planks constant p वाने को momentum, वो तेस वाटा जास्ते web नेचर सोगर चानी, तेहाँ पनी भने हा कि when we increase the velocity, its frequency get decreases at certain time, तियो चाहिए आमरो limitation हो cyclotron को या तेही कुरालाई चाहिए आमरो explain गरे हा, कि वाने हाँ वान्दाखेरी, the frequency of the circulating particle get decreases with increase in the velocity, कि वाने हाँ वान्दाखेरी, f equal to b q by 2m होन्छा, जुना आमरो relation f dash equal to b q by 2 pi m होन्छा नि, अगी को आमरो relation थेओ निया है रूंता, f equal to 1 by b q by m होन्छा, है ना, 1 by 2 pi b q by m होन्छा अनि, तेहलाई चाहिए, f equal to 1 by 2 pi b q by m बाटा, आमी चाहिए, m को ब्यालू राख्षां, m को ब्यालू की आमले खापासां, यहार नोता, m को ब्यालू, m equal to mass energy relation बाटा, m equal to m not 1 minus c square by b square होन्छा, हो, तेहलाई चाहिए, मुले या फर्थर लेख दाखेरी, इसको होन्छा, यो अनि, चाहिए, root मा होन्छा, मेले या चाहिए, mistake गरे रेख भली, को थी, m not by 1 minus root over 1 minus b square होन्छा, अनि, तेहलाई चाहिए, फर्थर ये था लेख दाखेरी, b q by 2 pi root over 1 minus b square by c square बनना जान्छा, अनि, तेहलाई फेरी जाओ, आमी, अबाई, यो समस्या भायो होन्छा, कि आमी, अनि, फ्रिक्रीज गर्दा करी, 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 फ्रिक्रीज गर्दा लाई की गरे वांदा करी magnetic field लाई भेराई गर होना खाले magnetic field लाई भेराई गराया पाची हमरो की होंचा velocity maintained होंचा आए ना velocity धेरे increase होनना kinetic energy धेरे maximum होनना धेरे kinetic energy maximum भावबने मेबी त्यों target माँ ठोकी ना सक्छा अरू कुने direction माँ जाना सक्छा है ना यह ता specific certain target जोना आमरो यह picture छाने आमरो यह picture शूरू माँ थे उने आमरो यह target यह target माँ यह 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 strike गरे ना वने specific velocity भाणदा धेरे अज यह speed माँ यह बाटा direct emerge गर दियो वने त्यों ता target माँ ठोकी ना अने त्यों आमरो experience successful ने उनना त्यों समस्याले overcome गरना लाई synchrotron बनने device बनाईयो synchrotron device माँ की गराईंचा बन्दा करी magnetic field लाई शाएं बहराई गराईंचा magnetic field लाई भेराई गराई रहे आमले velocity लाई maintain गरचा की गरचा म बन्दा करी ता frequency of the circulating particle can be kept constant है यहां साई क्योंचा frequency constant राखिन शा circulating circulating particle को तरह चाहिं की गराईंचा भेराई आमरो by increasing the strength of magnetic field जुन हामरो magnetic pulse थेओ नि दुईटा मतलब दुईटा साइड साइड में डाइपोल्स अरुईटा के थेओ नि वहत्यो magnetic field लाई चाहिं आमरो strength of magnetic field लाई increase गराई रहा आमले की गरें मन्दा करी जुन नया formula जेनरेट करें की गरें बी रूट ओबर 1-2 square by c square magnetic field लाई आमी strength लाई बढ़ाए रहा चाहिं बी 1-2 root over 1-2 square by c square always remains constant यह चाहिं आमी आवा की गरें मन्दा करी constant गराई दें तो frequency लाई यह bq q by 2 by m0 थे हुने तो वनेको rest मा रेस्ट मास लाई चाहिं हमें neglect कर दें अनि तेस्पसी हमरो की आयो b1-2 square by c square जुन की सदे क्यों चाहिं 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 दा प्रोड़क्ट इसको जुन आऊँ चाहिं जो आमीं magnetic field को इस strength लाई इंक्रीस कर चाहिं इत्य ते विला प्रोड़क्ट की आयो b1-2 square by c square जुन की जुएले पनी constant हुन चाहिं अब इस्तु इन सच मसीन b increased when b increased है ना जो आमीं velocity बड़ोजाम तेती विला magnetic field पनी increase हुन चाहिं अनि तेस्तु टाइप को machine को जुन हुन चाहिं तो always remains constant आमले तेही बड़े हुन की b1-2 आमे कुणे पनी तेती विला चाहिं कीवन चाहिं velocity increase गरदा खरी magnetic field पनी increase वह दिन चाहिं अनि तेसले गरदा खरी तो control बढ़े रा बस चाहिं येदी velocity बड़े हुकि येता हमी magnetic field बढ़ाया रा तेसले चाहिं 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 कीवन चाहिं सिंक्रोट्रोन बढ़े को इस तो डिवाइस जसमा आम्रो frequency चाहिं constant हुन चाहिं तरह magnetic strength लाइचाहिं आमी increase गरदा है frequency of particle circulating particle remains constant by increasing the strength of the magnetic field and when we increase the strength of magnetic field the velocity also increases तो आमरो velocity में पनी असर परने भाया न velocity एक्दम मेंटेनने रहने भो अनि हम्रो magnetic field पनी एक्दम मेंटेन रहने भो magnetic field आपनी direction में तेसले strike गरहने भो magnetic field ले गरदाखेर ते और आमरे कर्ब बनने भो magnetic field ले गरदाखेर ता circulating गरी राचानी increase in radius वाला अनि तेसले तेस्टो device ले जसले आमरे मतलब frequency constant राखचा तरह magnetic field भेराई गराऊचा तेस्टो device ले आमी चाहिए क्योंचा सिंक्रो ट्रोन बन्चा अबस और को चाहिए आमरे क्येचा और को तेसले overcome गरने तरीका क्येचा बन्दा केरी आमरो frequency modulation वाटापने आमी क्योंगरना सकेंचा यसले synchrotron ले मतलब frequency modulation वाटापने आमी cyclotron ले overcome गरना सकेंचा जोन समस्थ्यार आयो cyclotron मा अनि frequency modulation प्रोसेस को जोन डिवाइस युजगरचां नित्यों डिवाइस ले क्ये वाणेंचा आमरो synchro cyclotron वाणचां अबस एसमा क्योंच frequency modulation टेखनिक मा चाहिए क्योंचा frequency जोनचा ने तेसले चाहिए आमी भेराई गराऊचां रा magnetic field लाई चाहिए constant राखचां यहाँ चाहिए ठाके synchrotron को opposite होँचा की होँचा यहाँ frequency भेराई frequency of charge particle भेराईज अनि तेसले आमरो magnetic field चाहिए remains constant यहाँ चाहिए language मा क्या लेखे सा वाणदा केरी in frequency modulation technique the frequency of applied particle मतलब applied AC जोन आमरो applied AC सा ने तेही आमले जोन supply गरे सा महिए frequency of applied oxalating field oxalating field वहने को AC यहाँ इलेक्रिक field यहाँ electric field मा अनि तेहो चाहिए क्योंचा भेराईट in such a way that frequency of charge particle is equal to the frequency of the oxalator मतलब जोन आवो device शानी oxalator यह synchro cyclotron तेसको चाहिए frequency चाहिए आमी एक्वेल गरायरा by keeping the magnetic field constant this type of machine क्योंचा this type of machine in which the magnetic field kept constant परता frequency varies it's called frequency modulated cyclotron अथवा इसला है synchro cyclotron पने भन्छन अनि तेस्ते गरी फेरी आम्रों क्योंचा cyclotron can't accelerated under particle like neutron neutron वहने को क्यों chargeless particle हो नी chargeless particle मा ता यो आम्रों क्यों limitation हो अनि औरको limitation क्योंचा cyclotron is suitable only for accelerating heavy charge माहिले शुरू में वीडियो को शुरू में भने को नी कि proton alpha particle मात्रे लिना सकें चा इसको लाई चाहिए it is not suitable to accelerate lighter charge particle like electrons electrons लाई चाहिए strictly prohibited चाहिए यो चाहिए आम्रोंचा यो चाहिए यो चाहिए for very high kinetic energy like 500 GV वांतलब giga electron volt it is impossible to design a magnetic field system so हमें चाहिए एकदम very high kinetic energy वांको particle like पनी use गरना सकते ना तेती वेला चाहिए हम रहो तिस्तो magnetic field हमें तिस्तो magnet ने use गरना सकते ना तिस्तो electromagnet ने बने चाहिए इस्तो 500 GV मतलब kinetic energy वांको particle like पनी उस cyclotron मा rotate गराऊना सक्छा थो magnetic field मा circulate गराऊना सक्छा तेहिए वारा हमें चाहिए 3-4 वाट जस्ते की कीशा बन्दा खेरी अब शुरूखो वाला लाईता overcome गरना सक्क्यों frequency modulation magnetic field भेराई गराई रहा जुन की आमरु किये थे velocity बढ़ दाखेरी frequency decrease होनते हो तेहिए overcome गराई यो तरह cyclotron लाई चाहिए अर्व चाहिए इनी अरले था overcome गरना लाई strictly prohibited छा तेहिए use ना गरने जस्ते की neutron लाई use गरना सक्ते ना अनि तेहिए cyclotron मा क्योंच electron मतलब electron लाई use ना गरने proton रा alpha particle अरले जुनकी अलिगती happy होन्षन तिनी अरले चाहिए use गरना पाई हो तरह फेरी very high kinetic energy वहको particle पनी use गरना पाई है किना बनी तेती बेला चाहिए कुने electromagnet ने बने शाहिए आम ले तेस्तो खाल को field generate गराऊ कि इस्तो आई kinetic energy वहको particle लाई पनी सर्ग मतलब magnetic field मा oxalate गराऊना सपोस तित्ती कुरा आऊ आमरो cyclotron को full explanation वीडियो वीडियो देरे लामो ना गयो तरह मजा चाहिए एकदम आयो इस्ते गरी लास्ट सम्मा देख इरे दिनू आको मा धेरे धेरे धन्यवाद राव फ़र्तर आमरो अरूपानी वीडियो आरू आयरान सल वीडियो धेरे लामो भायो एदि के सजेशन दिना सावने कमेंट सेक्षन खाली ने शाव कमेंट सेक्षन आमनी सजेशन दिनू अला आजकुलाई एती मत्रे, ठैंक यू